दोस्तों, आज 9 मई 2022 को कॉस्मो फिल्म्स लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में अहम अहम फैसले लिए गए हैं। पहला तो ये कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इस कंपनी के नेम को बदलने की अप्रूवल दे दी है और इसके साथ साथ बोनस इशू की भी अप्रूवल दे दी है और क्वार्टर फोर के फाइनेंशियल रिजल्ट को भी पब्लिश कर दिया है। दोस्तों, अब इस कंपनी का नाम कॉस्मो फिल्म्स लिमिटेड से बदलकर कॉस्मो फर्स्ट लिमिटेड होने वाला है और इसकी अप्रूवल शेयर होल्डर से लेनी बाकी है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने बोनस इशू की भी अप्रूवल दे दी है और इस बोनस इशू का रेशियो वन इस टू टू रखा गया है। इसका मतलब अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के दो शेयर हैं तो इन दो शेयर्स के बदले कंपनी आपको एक और बोनस शेयर्स देगी। तो रिकॉर्ड डेट पर आपके पास जितने भी शेयर हैं उनमें से हर दो शेयर पर आपको एक बोनस शेयर मिलने वाला है। कंपनी ने अभी इस बोनस इशू की रिकॉर्ड डेट फिक्स नहीं की है, अभी कंपनी को शेयर होल्डर्स की अप्रूवल लेनी बाकी है। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर करोड़ में बताए गए हैं except earning per share. Quarter four में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 820 करोड़ 88 लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 770 करोड़ तिरपन लाख था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर फोर में ये 671 करोड़ 80 लाख था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 22% का ग्रोथ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 6.5% बढ़ा है। क्वार्टर फोर में टोटल इनकम 840 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 783 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 685 करोड़ था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर टोटल इनकम में 22.6% का ग्रोथ हुआ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 7.3% बढ़ा है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 108 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 104 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 74 करोड़ था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पैट में 45% का ग्रोथ हुआ है और अगर हम लोग इसे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये 3.6% बढ़ा है। क्वार्टर फोर में डाइल्यूटेड अर्निंग पर शेयर अंठावन रुपया तिरानवे पैसा है, जो प्रीवियस क्वार्टर में संतावन रुपया सोलह पैसा था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये इकतालीस रुपये चौंतीस पैसे था। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन 18% के आसपास है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 19% था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 17% था। तो आप देखिए ऑपरेटिंग मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें थोड़ा दबाव भी है।
क्वार्टर फोर में इस कंपनी के पैट का मार्जिन 13.2 परसेंट है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 13.6 परसेंट था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 11 परसेंट था। तो पैट के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये स्टेबल है। तो आपने देख लिया इस कंपनी के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, पैट और ईपीएस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो अच्छी बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें थोड़ी बढ़त है। और इस कंपनी का operational margin year on year basis पर थोड़ा बढ़ा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें थोड़ा सा दबाव भी है। तो दोस्तों ये था इस कंपनी के क्वार्टर फोर का रिजल्ट और इस कंपनी के बोनस का न्यूज़। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी इस बात का पता चल सके। बहुत बहुत धन्यवाद।